प्रिय बंधु, जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय। मैं निखिल सबलानिया, नई दिल्ली से आज आपको बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुस्तक who were untouchables and how they become untouchables का तेरहवा भाग प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। हिंदी में इसका अनुवाद है, अछूत कौन थे और अछूत कैसे बने, या कहें अछूत कौन और कैसे। इससे पहले आपने भाग बारह के अंदर पुस्तक का भाग ग्यारह सुना, जो कि था क्या हिंदू गौमांस कभी नहीं खाते थे। अब अगला भाग सुनिए आप, गैर ब्राह्मणों ने गौमांस खाना क्यों छोड़ा। इस भाग से पहले बाबा साहब एक कथन कहते हैं अपना। इस बारे में तो किसी भी प्रकार का संदेह नहीं किया जा सकता कि आदिम जातियों, जरायम, जरामय पेशा जातियों और अस्पृश्य वर्गों की जो दशा है वह हिंदू सभ्यता के मूल सिद्धांतों का ही कुफल है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अध्याय बारह, गैर ब्राह्मणों ने गौमांस खाना क्यों छोड़ा। हिंदुओं के विभिन्न वर्गों के खान पान की आदत और प्रकृति और रीति उसी प्रकार स्थित और जड़ीभूत हो गई है जैसे उनके अन्य रीति रिवाज। जिस प्रकार हम रीति रिवाजों के आधार पर हिंदुओं को वर्गीकृत कर सकते हैं, उसी प्रकार उनके खान पान की आदतों के आधार पर भी उनका वर्गीकरण किया जा सकता है। जिस प्रकार सांप्रदायिक दृष्टि से हिंदू या तो शूद्र होते हैं या वैष्णव, उसी प्रकार मांसाहारी होते हैं या शाकाहारी। साधारणतः मांसाहारी और शाकाहारी का यह वर्गीकरण पर्याप्त हो सकता है, लेकिन यह मानना मानना होगा कि यह पूर्ण वर्गीकरण नहीं है। व्यापक वर्गीकरण के लिए हमें मांसाहारी वर्ग को दो हिस्सों में बांटना होगा, जो मांस तो खाते थे किंतु गौमांस नहीं खाते थे, और जो गौमांस भी खाते थे। दूसरे शब्दों में खान पान को लेकर हिंदू समाज के तीन हिस्से होंगे, जो शाकाहारी हैं, जो मांसाहारी हैं किंतु गौमांस नहीं खाते, जो गौमांस भी खा लेते हैं। इस वर्गीकरण के अनुरूप हिंदू समाज के तीन वर्ग या वर्ण हैं, ब्राह्मण, अब्राह्मण, अछूत। यद्यपि यह वर्गीकरण हिंदू समाज के चतुर्थ वर्ण के अनुरूप नहीं है, फिर भी यह विद्यमान तथ्यों के अनुरूप तो है ही। ब्राह्मणों में ही एक वर्ग है जो शाकाहारी है और अब्राह्मणों में वह वर्ग है जो मांस खाता है किंतु गौमांस नहीं नहीं खाता, तथा अछूतों में गौमांस भी खाने वाला वर्ग है। यह त्रिविध वर्गीकरण पर्याप्त है और वस्तु स्थिति के अनुसार है। कोई भी यदि इस वर्गीकरण पर ध्यान से विचार करे तो अब्राह्मणों की स्थिति उसका ध्यान विशेष रूप से आकृष्ट करेगी ही। शाकाहारी दोनों समय में आता है, मांसाहारी होना तो समझ में आता है, लेकिन यह बात समझ में आनी कठिन है कि एक मांसाहारी केवल एक प्रकार के मांस अर्थात गौ मांस के खाने की क्यों आपत्ति करे। यह एक गुत्थी है जिसे सुलझाने की आवश्यकता है। अब ब्राह्मणों ने गौमांस खाना क्यों छोड़ दिया? इसे जानने के लिए इस विधान का अध्ययन आवश्यक है। तत्संबी विधान या तो अशोक के निर्देशों में होगा या मनु के विधान में। मैं निखिल सबलानिया, नई दिल्ली से आपको बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुस्तक अछूत कौन और कैसे सुना रहा हूँ, जिसे आप यूट्यूब के चैनल ambedkartimes पर देख रहे हैं। हम अशोक से ही आरंभ करते हैं। अशोक के वे शिलालेख जिनका इस विषय में से संबंध है, तीन है। शिलालेख संख्या एक, स्तंभ लेख संख्या दो और पाँच, शिलालेख संख्या एक। इस प्रकार है। यह धर्म लेख देव प्रिय प्रियदर्शी राज ने लिखवाया है। यहाँ इस राज में राजधानी में किस जीव को मार कर होम न किसी जीव को मारकर होम न किया जाए और आनंदोत्सव न मनाया जाए, क्योंकि देवनाम प्रियदर्शी राजा में बहुत दोष देखते हैं, क्योंकि देवनाम प्रियदर्शी राजा इनमें बहुत दोष देखते हैं। तथापि एक प्रकार के ऐसे उत्सव हैं जिन्हें देवनाम प्रियदर्शी राजा पसंद करते हैं। ये देवनाम प्रियदर्शी अशोक को कहते थे। पहले राजा की पाकशाला में प्रतिदिन कई शत सहस्त्र जीव सूप बनाने के लिए मारे जाते थे, पर अब अब से जबकि यह धर्म लेख लिखा जा रहा है, केवल तीन ही जीव मारे जाते हैं, अर्थात दो मोर और एक मृग। पर मृग का मारा जाना नियम नहीं, ये तीनों प्राणी भी भविष्य में नहीं मारे जाएँगे। स्तंभ लेख दो इस प्रकार है। देवनाम प्रिय प्रियदर्शी राजा ऐसा कहते हैं, धर्म करना धर्म करना अच्छा है, पर धर्म धर्म क्या है? चित्त धर्म करना अच्छा है, पर धर्म क्या है? चित्त कलेश की न्यूनता, बहुत से शुभ कार्य, दया, दान, सत्य और शौच अर्थात पवित्रता का पालन करना। ज्ञान, दान भी मैंने बहुत प्रकार से दिया। दो पायों, चौपायों तथा जलचरों के प्रति मैंने बहुत अनुग्रह किया। मैंने उन्हें प्राणदान दिया तथा और भी अनेक प्रकार के उपकार किए। यह लेख मैंने इसलिए लिखवाया कि लोग इसके अनुसार आचरण आचरण करें और यह चिरस्थायी रहे। जो इसके अनुसार चलेगा वह सुकृत रहेगा। स्तंभ लेख पाँच संख्या संख्या पाँच इस प्रकार है। देवताओं के प्रिय प्रियदर्शी राजा कहते हैं, राज्य राज्याभिषेक के 26 वर्ष बाद मैंने इन प्राणियों का वध करना बंद कर दिया है।
तथा सुग्गा, मैन, मैना, अरुण, चकोर, हंस, नांदीमुख, गोलाट, जतुका अर्थात चमगादड़, कछुआ, साही, गिलहरी, बारहसिंगा, वृषभ, बंदर, ओकपिंड, मृग, श्वेल, फाख्ता और सब तरह के वे चौपाए जो ना तो किसी प्रकार उपभोग में आते हैं और न खाए जाते हैं। बकरी बकरी, भेड़ और सुअरों, गायों तथा इनके बच्चों की जो छह महीने तक के हों, मारा जाए। मुर्गों को बधिया न किया जाए। जीवित प्राणियों के साथ भूसी को न जलाया जाए। अनर्थ करने के लिए या प्राणियों की हिंसा करने के लिए वन में आग न लगाई जाए। एक जीव को मारकर दूसरे जीव को न खिलाया जाए। प्रति चार महीने की तीन ऋतुओं को तीन पूर्णमासी के दिन, पौष मास की पूर्णमासी के दिन, चतुर्दशी, अमावस्या और प्रतिपदा के दिन तथा प्रत्येक उपवास के दिन मछली न मारी जाए और न ही बेची जाए। इन सब दिनों में हाथियों के वन में तथा तालाबों में कोई भी दूसरे प्रकार के प्राणी न मारे जाएँ। प्रत्येक पक्ष की अष्टमी, चतुर्दशी, अमावस्या या पूर्णिया तथा पुष्ट और पुनर्वसु नक्षत्र में और प्रत्येक चार महीने के त्योहारों के दिन बैल बधिया न किया जाए तथा बकरा, भेड़, सुअर और इसकी इसी तरह के दूसरे प्राणियों को बधिया नहीं किया जाए। पुण्य और पुनर्वसु नक्षत्र के दिन प्रत्येक चतुर्मास्य की पूर्णिमा के दिन और प्रत्येक चतुर्मास्य के शुक्ल पक्ष में घोड़ों और बैल के ना दागा जाए। घोड़ों और बैलों को, बैल को न दागा जाए। राज्य अभिषेक के 26 वर्ष के अंदर मैंने 25 बार कारागार से लोगों को मुक्त किया, ऐसा था अशोक का विधान। मित्रों, मैं निखिल सबलानिया, नई दिल्ली से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुस्तक Who Were Untouchables and How They Become Untouchable का हिंदी अनुवाद, अछूत कौन थे और अछूत कैसे बने, मैं पढ़ रहा हूँ। आप बाबा साहेब की पुस्तकें मुझसे खरीद सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर है eight five two seven five double three zero five one, आठ पाँच दो सात पाँच तीन तीन शून्य पाँच एक, eight five two seven five double three शून्य ज़ीरो फाइव वन। अब हम मनु पर विचार करेंगे। उसके कानूनों में मांसाहार के संबंध में निम्नलिखित व्यवस्था है। कच्चा मांस खाने वाले गिद्ध आदि और गाँव में रहने वाले कुकुर, कबूतर आदि पक्षी का मांस न खाया जाए, न खाएँ। जिसके नाम का निर्देश न किया गया हो, ऐसे सुध सुमधारी घोड़े, गधे आदि भी अभक्ष्य है। टिटहरी पक्षी का मांस भी वर्जित है। गोरैया, पारिया, पपीहा, हंस, चकवा, ग्राम, कुक्कुट, मुर्गा, वल्लक, बतख, रज्जुवल, जलकाक, सुग्गा और मैना इन पक्षियों का मांस न खाया जाए। कठफोड़ों और जिनके बगुल झिल्ली से जुड़े हों वे जल मुर्गा, नख के विदीर्ण को खाने वाला बाज आदि और पानी में डूबकर मछली खाने वाला पक्षी वधस्थान का मांस और सूखा मांस खाना वर्जित है। बगुला, बलाक, द्रोणकाक, खंजन, मछली खाने वाला वाले जल जीव, मगर आदि, ग्राम में शूकर और सब प्रकार की मछलियाँ न खाएँ। जो जिसका मांस खाता है वह उसका मांस खाने वाला कहलाता है। मछली सबका मांस खाती है, जो मछली खाता है वह सब मांसों को खाने वाला है, इसलिए मछली ना खाएँ। पाटिन अर्थात कछुआ और रोहित अर्थात रोहू मछली हव्य कव्य के लिए विहित है। राजीव, सिंहतुंड और शल्क वाली सब मछलियाँ खाद्य है। अकेले विचारने वाले और रहने वाले सर्वादि जीवों को भक्ष्य जीवों को भक्ष्यों में कहे गए वे पशु पक्षी जो परिचित न हो उन्हें और पंच नख वाले वानर आदि प्राणियों को न खाएँ। पंचन सिखों पंचनखियों में सिंह, साही, शाल्यक, गोह, गेंड, कछुआ और खरा तथा एक और दांत वाले पशुओं में ऊँट को छोड़कर बकरे आदि पशु भक्ष्य हैं, ऐसा कहा गया है। पशुओं की हत्या के बारे में अशोक और मनु के जो विधान हैं वे यहाँ आ गए हैं, लेकिन हमारा विषय मुख्य रूप से गो हत्या है। अशोक के निर्देशों का विवेचन करने पर प्रश्न उठता है कि क्या गो हत्या निषिद्ध ठहराई गई थी? इस बारे में मतभेद प्रतीत होता है। श्री विन, मिस्टर विंसेंट स्मिथ का विचार है कि अशोक ने गोवध का निषेध नहीं किया था। अशोक के निर्देशों पर टिप्पणी करते हुए प्रोफेसर स्मिथ कहते हैं, यह बात ध्यान देने की है कि अशोक के निर्देशों में गोहत्या का निषेध नहीं है, जो ऐसा लगता है कि यह गौहत्या वैध रही थी। Professor Radha Kumud Mukherjee professor Mukherjee professor Smith से सहमत नहीं है। उनका कहना है कि अशोक ने गौ हत्या अवश्य बंद कर दी थी। प्रोफेसर मुखर्जी का आधार शिलालेख पाँच का हत्या वर्जन वह उदाहरण है जो सभी चौपायों पर लागू था। उनका तर्क है कि यह विचार कि गौ का गौ की हत्या की छूट मिल गई थी, स्तंभ लेख में जो कुछ कहा गया है उसका यह ठीक अर्थ नहीं है। शिलालेख में जो कथन है वह विशेषता के लिए हुआ है। यह सभी चौपायों पर लागू नहीं होता। यह केवल उन चौपायों पर लागू होता है जो न तो किसी प्रकार उपयोग में आते हैं, न खाए जाते हैं। गौ को हम ऐसा चौपाया नहीं कह सकते जो न तो किसी प्रकार काम में आता हो और न खा, खाया ही जा सक, जाता हो। ऐसा लगता है कि प्रोफेसर स्मिथ का यह कथन ठीक है कि अशोक ने गौवध बंद नहीं किया था। प्रोफेसर मुखर्जी का यह कथन जान पूछ यह कथन जान छुड़ाना चाहते हैं। प्रोफेसर मुखर्जी यह कहकर जान छुड़ाना चाहते हैं कि अशोक के समय में गौमांस नहीं खाया जाता था, इसलिए उसकी निषेधात्मक आज्ञा गौ पर भी लागू होती है। उनका कथन एकदम अनर्गल है क्योंकि गौ ऐसा पशु है जिसे सभी वर्ग के लोग खाते ही थे। प्रोफेसर मुखर्जी की तरह यह अशोक के शिलालेख के साथ खींचा तानी करके यह अर्थ निकालने की कोई आवश्यकता नहीं कि उसने गौहत्या कानून से बंद कर उसने गौहत्या कानून से बंद कर दी थी, मानो ऐसे करना उसका विशेष कर्तव्य था। अशोक का गौ से किसी तरह का कोई खास सरोकार न था और न इसे वह अपना कोई खास कर्तव्य ही समझता था कि गौ को हत्या से बचाए। अशोक प्राणी मात्र पर चाहे वह मनुष्य हो चाहे पशु हो दया चाहता था। वह मानता था कि जहाँ जहाँ अनावश्यक रूप से पशु हत्या होती है उसे बंद कर दिया जाए। यही कारण है कि उसने यज्ञों के लिए पशु बलि का निषेध किया जो उसने आवश्यक समझा। उसने उन पशुओं के वध को निषिद्ध ठहराया जो किसी उपयोग में नहीं आते अथवा जो खाए नहीं जाते। ऐसे पशुओं का निरर्थक वध वास्तव में अनुचित है। अशोक ने विशेष रूप से गौवध के विरुद्ध कोई कानून नहीं बनाया। यदि हम बौद्ध दृष्टिकोण समझ लें तो इस बात को लेकर अशोक पर दोषारोपण नहीं किया जा सकता। अब हम मनु को लेते हैं। उसने भी गौहत्या के विरुद्ध कोई कानून नहीं बनाया। उन्होंने तो विशेष अवसरों पर ही मांसाहार अनिवार्य ठहराया है। तब फिर अब्राह्मण ने गौमांस गौ मांसाहार क्यों छोड़ दिया? उसने इस त्याग का कोई सुस्पष्ट और सहज कारण उनके इस त्याग का कोई सुस्पष्ट और सहज कारण नहीं मालूम पड़ता है, लेकिन इसका कोई ना कोई कारण तो होना ही चाहिए। जो कारण मुझे सूझता है वह यह है कि अब्राह्मण ने ब्राह्मण की नकल करने के प्रयत्न में गौमांस खाना छोड़ा। यह एक नया विचार हो सकता है, किंतु यह कोई असंभव बात नहीं। श्री मैब्रायल टा, टा, मिस्टर मैब्रायल टाडे, टाडे नाम के फ्रांसीसी लेखक ने संस्कृति के बारे में लिखा है कि वह किसी निम्न स्तर के वर्ग विशेष में अपने से ऊँचे स्तर के वर्ग की संस्कृति का अनुकरण करने से फैलती है।
यह नकल करना इतने धीरे धीरे होता है और यह मशीन की तरह अपना काम इस तरह करता है जैसे कोई भी व्यक्ति नियमित नियम, जैसे कोई भी प्राकृतिक नियम। गैब्रियल टाडे ने नकल करने के नियमों की चर्चा की। उसमें एक यह है कि नीचे के वर्ग के लोग सदैव ऊपर के वर्ग के लोगों की नकल करते हैं। यह एक ऐसी सामान्य जानकारी की बात है कि शायद ही कोई आदमी इसमें संदेह को इस, इसके यथार्थ को अस्वीकार करे। अब्राह्मणों में जो गौ पूजा का भाव उदय हुआ और उन्होंने जो गौमांस खाना छोड़ा, इसमें तनिक संदेह नहीं संदेह नहीं कि वह अपने से ऊँचे दर्जे के ब्राह्मण की नकल करने की प्रकृति का ही परिणाम है। वह भी सत्य है कि ब्राह्मणों द्वारा जो गौ पूजा के पक्ष में बहुत प्रचार बहुत प्रचार कार्य किया गया है। गायत्री पुराण एक उदाहरण है। लेकिन मूलतः यह नकल करने की स्वाभाविक प्रवृत्ति का ही परिणाम है। हाँ, अब इससे एक दूसरा प्रश्न उठता है, अब्राह्मणों ने गौमांस खाना क्यों छोड़ा? तो मित्रों, इसके आगे का हम अगले भाग चौदह के अंदर आपको सुनाएँगे। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्ध। और इसके साथ एक और है, डी एन झा की एक पुस्तक है, the myth of holy cow, पवित्र गाय का मिथक, वे ज़रूर पढ़े। मेरे को समय मिला तो मुझे मैं भी आपको सुनाऊंगा। और मित्रों, बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुस्तकें S C S T O B C, अनुसूचित जाति जनजाति एवं पिछड़े समाज की पुस्तकें, बौद्ध धर्म की पुस्तकें आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। बाबा साहेब की प्रिंटेड टी शर्ट्स हमसे प्राप्त कर सकते हैं। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय।